शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें शिमारूलेंगर में व्यार्व सब्सक्राइब कर भूलेंगर तिरंगे पर तिछे सर वो कैदी नमर 302 सी भागया नहीं सर वो पाकिस्तानी आतंगवादी अफजल खान को बहुत मार रहा है क्यों सर अफजल खान ने हमारे तिरंगे से तो सर अपना पंजाब का शेर है न वो उस पर तूट पढ़ा चलो क्यो हॐप यह क्यिस यह क्योः यह हुआ PAUL है हाह 47 हाहा! हाहा! हाह! हाह! ठाइको, मैकलाल! अच! अब सब कावंसर टक्राने जला थो! अच! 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 रामखोर! यह तिरंगा नहीं! सो करोड इंदुस्तानियों की जान है! रामखोर! इसी तिरंगे के लिए शहीद बगत सिंग और आजाद उन लोग ने अपनी कुर्बानिया दी थी! यह! यह तिरंगा शान है बापु नेहरू और तिलक की! और इसी से बापु की आउलादों तुम्हें इस तिरंगे की एहमियत पता नहीं! मैं तुम्हें बताता हूँ! अराम खूर जिस थाली में काते हो उसी थाली में छेट करते हो! जिस देश में रहते हो उसी से गदारी करते हो! जिस पलुम में नहीं! आई चेटी सबसे अगएनी ही ठाम अईयस दिन गाभप अरगा आई आइ है colours एव पाभाव डाभा ही एव आगा बड़ा डफ? तुए तुए तेरा बाप भी आतकवादी नहीं हूँ काल कोठी में डाल दो इसे मार मार कर अपाहिश कर दो मैं मुसल्मान खान हूँ लेकिन सबसे पहले मैं हिंदुस्तानी हूँ हुआ खान व कर फानिए उट्व Пटْ वाटना एूख उूएग राझा हुट एाँज हम्लुगते़ी भी नही राउअ प्रप्राप्पी पुर्या पुर्या जानगरमन अधिनायक जयाए बारत भाग्य विधाता पंजाब सेंद गुजरात मराता द्राविरत कलवंगा इंद्य हिमा जलय मुनागंग उच्छल जल दितरंगा तब शुव नामे जागे तब शुव आसिसमागे गाये तब जय गाता जनगरमंगल दायक जयाए बारत भाग्य विधाता जयाए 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 झाल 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 कि दो सुरुपे के लड्डू ले आना जी और इस दो सुरुपे के पेड़े गाउवालों में बाट देना बहुत अचा रे बेटी क्या बात है तुम्हारा मूड इतना उखड़ा हुआ क्यों है किसी ने तुमसे बत्तमीजी की पिता जी इस गाउं में किसी की मजाल है जो हमस तो फिर हमारी फूल जैसी बेटी का चेहरा मुर्जायवा क्यों है वो तारा तारा वो मुख्या का बेटा नहीं बत्तमीजी की तुम्हें नहीं मैं उस तारा की बात नहीं कर रही हूं मैं तो अपनी सहली तारा की बात कर रही हूं क्या हुआ तारा को उसकी शादी हो रही ह किया है एक अच्छा बढ़िया खुब्सूरत दुले का क्या बाबुजी आप भी कपड़ा भी शुका दे रहोगी या खाना भी खिलाओगी हाँ हाँ देती हूँ बाबा जरा तारा को तो आने दो आओ बेटा आओ बाबुजी सारा खेट जोटकर हो गया अरे बेटा शावाज, बेटा शावाज यह तुने बहुत अच्छा काम किया अब तुए काम कर भीटा ताल लुका जाकर खाद और बीज लेकर आजा अहां सब काम मेरे बेटे से करवाओगे, कभी खुद भी कुछ कर लिया करो अरे भागवान सब काम मैं ही करना चाहता हूँ, लेकिन तुम्हारे दिल का टुकड़ा बोलता है कि बाबुजी अब आप आराम करो, मैं काम करूँगा हाँ, ऐसा तो तपतक ही होता है, जब तक लड़के जवान नहीं होते, घर में बहु नहीं आ जाती है बहु के आने के बाद बगावत करते हैं, फिर तो घर में वही होता है, जो बहु चाहती है यह तो भागवान तुले सो भीज़ी सही बात कही, मैं भी पहले तारा की तरह है, बाबुजी की बात माता था, अब जब से तुमसे शादी हुई है, तुमारी बात माता हूँ, ठीक है ना हाँ जो जी, जवान लड़के के सामने ऐसा करते हो, कुछ भी अनाफशना बग देते हो, बाबुजी, आज लखिया सर्जू और बिर्जू मिलेते हैं, क्या कहा रहते हैं, वो कहा रहते हैं, कि ठाकुर बल्देव से ने उन लोगों की जमीन देने से इंकार कर दिया ये ठाकुर बल्देव से धीरे धीरे गाउं के किसानों की सारी जमीन हड़कर लेगा, इस ठाकुर के खिलाफ जंग का एलान करना होगा, क्या रहते हैं, ठाकु शाहप, गाउं में आपके खिलाफ बगावत के सुर्भ बजने लगे हैं, कौन है वो नामुराज जिसे अपन लेकिन काटते नहीं है, खबर मिली है कि इनकी सरपरस्ती मुख्या राम परसाथ कर रहा है, जिसके सामने आपने हमेशा मात खाई है, तेरी बत्तमीज, जलील कहीं के, मेरे ही सामने मेरे दुश्मन की तारीफ करके, मेरे जख्मों पे नमक रखा रहा है, निकल जाया थे, इ किती जाय जिन्दगानी, सला कब आएगा? जट! आख्या चोड़ देगे मुझे! या बात है, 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 है कितनी थ्यारी है बहुत चोड़ देगे मुझे बोली जनता हूँ चोड़ साथ, मुझे जने बीजे इसपट कौन आगया? इसी रे भॉलो सप्थाए इंस्पेक्टर तुम हाँ ठाकुर साथ हमें यह ख़बर मिलिया कि तारा शर्मा को जबरदस्ती आपने अगवा किया है यह ख़बर किसने दी आपको? ख़बर जिसने भी दी हो, मगर यह पक्ती है बोला तारा शर्मा कहा है? मैं यहा हूँ इंस्पेक्टर साहब मुझे ठाकुर साहब के आदमी यहां जबरदस्ती उठाकर ले आए हैं अरे हाँ भाई यह तो गट बंदन का जमाना है ना आपस में मिल बाट कर नहीं खाएंगे तो भूखे नहीं मर जाएंगे और फिर ठाकुर साब के साथ मैं हर जुर्म में पार्टनर हूँ और हर बलादकार में कंदे से कंदा मिलाकर चलता हूँ साथी हाथ मिलाना इसका मतलब तुम भी ठाकुर साब से मिले हुए हो करो ना अपन भी कतार में हैं अबे कतार क्या तो आजाए करता है अब कर लिया ना हाँ ठीक है न सब लोग है ना वालो तुमने हमें पंचायत में क्यों बुला है कि फैसला करने फैसला कैसा फैसला आप बेजू लखिया और सत्तू की जमीन ब्यादर मूल मिलने के बाद भी क् जब तक वो मेरा पूरा करजा नहीं जड़ेते मैं उनकी जमीन वापस नहीं करूगा अभी तक उन्हों जो पैसा दिया है उसमें मेरा करजा बहुत बाकी है आप ले इस ताम पेपर पर जो इन बिना पड़े लिखे किसानों का उटा लेने की जो चाल चली है ना मैं कभी प तब कुछ नहीं विकार सकते समझें आथ ही भी चीटी को देखकर यहीं सोचता है मगर जब चीटी उसकी जान ले लेती है तो उसे एसास होता है कि एक मामूल इसी चीटी उसकी मौत का काड़ बन सकती है अच्छा कर लो जो कर सकते हो तुम कर यह हिमत तुम मुझे धमका र तेरे दिन अब पूरे हो गए चलता हूं अब जोड़िये ठाकर साहब आप तो राम परसाद की बातों को लेकर ही बैठ गए उस कमीन ने सब के सामने मेरी बेज़दी की है ठाकर साहब आपकी बेज़दी मेरी बेज़दी है आप होकम करें तो साले को अभी टपका हूं त्रिपाडी कभी तो दिमाग का इस्तेमाल किया करो तुम मेरे लिए और मुश्किले पैदा करोगे मैं आपका मतलब नहीं समझा समझने के लिए दिमाग की जर्वत होती है त्रिपाडी वो राम प्रसाद का खून होते ही सारे गाउवालों को सबते पहले मुझ पर ही शक होगा वो उसे अपना रहनुमा मानते हैं ना और वो एक देश भक्त है जिसके हाथ में जनता की ताकत है और अगर उसके खून के ब करता है त्रिपाठी अब हमें ये सोचना चाहिए कि उस राम प्रसाद की ऐसी कौन सी कमजोर नस है जिसके हमारे हाथ में आने से वो खून के आशूर होने लगे हम उसकी कमजोर नस तो है उसका लाडला बेटा तारा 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 के बजा तो बारा करो तुम लोग मैं पूछाँ करो तुम लोग मामू आतंकवादी का नाम सुना है हम आतंकवादी है अच्छा तो तुम लोग आतंकवादी हो एक रात की पनाह चाहिए और खाना चाहिए कौन है पोलीज दर्वादा कुलो अगर हम पकड़ेगे न तो तरी बीबी नहीं कि अच्छाँ कि अच्छाँ कि अच्छाँ मामू आतंकवादी फ्रार हो गया बड़ा खातर नाका अजमी है कहीं तुमने उसे अपने गर में पनाह तो नहीं दी नहीं देखो जारा बच के रहना अगर सो गए भी तो एक आंग खोल के सोना है जीप जीप लगता है वो रह्मान के अड़े पर होगा चलो वहीं चल कर देखता हूं गाओ वाले हम पर हांसर है बाबुजी वो छाया खुलम खुला हाथ में हाथ डाले उस लड़के के साथ गाओ में घुम रही है कौन है वो लड़का वही मुख्या का बेटा अरे वही तारसीम उस मुझे पूरे गाओ के सामने बेज़त किया और अब उसका बेटा हमारे घर की इज़त पर हाथ डलना चाता है बाई साब आप इचाया को समझाए कुछ खबरदार अगर किसी ने चाया को बताया कि हम उसके प्यार के बारे में जानते हैं तो हमसे बुरा कोई नहीं होगा औ तारा तेरे बाद जल्दी बजेंगे बारा अरे ओठाकुर साब क्या सोच रहे हैं आप सोच रहा हूं तारा के खांदान को बर्बाद ही करना पड़ेगा सोच तो मैं भी यह रहा हूं लेकिन ये सब होगा कैसे तरीका तो हम बताया देते हैं सरकार तारा के पिता ने एक रात के लिए मामू आतंगवादी को अपने घर में पना दीती क्या सोच रहो तरी पाटी उठालो उसे और खतम कर दो अभी उठा ले तो उनसाले को है यह थो धुट है आ तो अ तो रैट में झालई में था एी जद एखने यह सब कर दोव़ में ही अफचर लेसे जो कि जो में एखने तो उता देपने हैं कि तॉब्ग छॉब एू हुएंग कि रगाद रव सकता कि नियसे color ने और बच negatively एंग कि रड από सुन्दाी कि घिलतव कि ने खॉण जयसे ए ए कि इरा चाले मोज़ चैंग जने ऋने! मा, यह मैं क्या सुन रहा हूँ, कहा है मेरे बाबजी? हाँ बेता, तेरे बाबजी को पलिस पकड़कर ले गई है ठीक है, मैं उन्हें देखता हूँ और मारो थाले को इंस्पेक्टर, तुमने मेरे बाबजी को की जुर्मे पकड़ लिया है कहा है मेरे पिता जी? तुम्हारे बाब को पकड़कर बड़े थाने ले गए है बगर उनका जुर्म क्या है? अतंक वादियों से मिला हुआ है वो तुम्हें पता है बरकुर्दार थाने में चिलाना गएर कनूनी है बात भेजे में आती है के नहीं? डीसीपी साब उसे खुद पकड़कर बड़े थाने ले गए है ताडा लगा है ताडा जमानत भी नहीं होती और अगर तुम उससे मिलने जाओगे तो तुम भी धर लिये जाओगे रही बात तेरे बाप की लंबे चकर में गया है अथंकवादी साला तो तुने पुलीस पर हाथ उठाया है तेरा बाप तो लंबे चकर में गया ही था अब ये देख उसका बेटा कहां जाता है अब फटा है उसका बेटा कहां जाता है अब फटा है अब फटा है अब लिए उसका बेटा कहां जाता है आप अब लेगाडा गुर्शाब किस तरह मार मार कर गोल गपा बना दिया है बहुत अच्छा क्या तुमने त्रिपाठी ये लो अपनी सेवा का मेवा अब एक बात बताओ इतने चारे में त्रिपाठी कितने दिन पाट पड़ेगा अरे ठागर्जाव ये चारा तु त्रिपाठी के लिए बस आरदास रोज गई है अराम खोर तो तू है इस शेडेंत्र के पीछे अरे ओ कमीने अपने ना होने वाले सफुर के साथ इस त्रभबत में इससे पेज आते हैं क्या त्रिपाठी ये बताओ ये बाप बेटे ने कबूल किया कि नहीं कि ये आतक वाजियों से मिले वें अराम खोर बदला लेना तो मुझ से ले मेरे पीधाची को क्यों दड़ पाते हो देख जो खांदान हमारे खांदान के तरह बुरी नजर डालता है ना हम उस पूरे खांदान का नाम होने चाज मिठा दरते हैं तेरा प्यार मुझ से जीत नहीं सकता तारा तेपाठी इसे इतना मारो इतना मारो कि इसके साथ इसका प्यार भी हमाईशा के लिए यही काल कोटनी में दफान हो जाए अरे ऐसा ही होगा नहीं नहीं बाओजी आपको कुछ नहीं होगा मैं हूना बाओजी मैं उसा जिन्दाने छोड़ूँगा बाओजी तू और तेरा बाब बुर अतंक वादी है नहीं क्या हुआ बेटी बुआ मैंने भी तारा के वारे में बहुत बुरा सफना देखा बुआ इतने दिन हो गए तारा में मुझे मिलने की कोशिश तक नहीं की क्या हुआ होगा उसे बुआ वो ना क्या है जेल में है वो क्या वो और उसके पीता जी आतंक वादियों को शारण दिया करते थे हम लोगा आतंक वादी नहीं है अरा पाप भी बोला नहीं ये नहीं हो सकता क्यों नहीं हो सकता बेटा पैसों के लिए इंसान कुछ भी कर सकता है मैं मा नहीं सकती बुआ मैं तारा से मिले जेल में जरूर जाओंगी ये मुम्के नहीं है बेटा मुम्के नहीं है क्यों है भगवान मेरे पती और मेरे बेटे की रक्षा करना क्राओव क्यों इंस क्यों Cık, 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 cık! Maya... यहाल अपर किसे किया, Baba Ji? Dad, why a fishing world what I do? Baba Ji, मैं नोगा जिन्दा नहीं चरूदूगा Baba Ji Nei Baba Ji मैं नोगा जिन्दा नहीं चरूदूगा Moncada Baba Ji सब ओगा Baba Ji, सब ओगा Baba Ji I gonna, outta Babaji Babaji Aba Babaji sommet सब्सक्ते! नहीं. बलहूं, आपे चॉदके नहीं । बलू। वह गो गे न, रामनाम सत्य है अरे वो भुल्दार, तारा को बार ले के आओ और इस लवर इस फ्लाश को उठा कर जंगल में पेंद दो लाजे, इंस्बेक्टर, मेरे पिदाजी के लाश को हाथ नहीं लगा ना अरे हमें पता है बरकुरदार की बाब की चिता को आग बीटा ही देता है लेकिन ये बाड़ी तो लावारस थी और लावारस ही रहेगी बुलदार ले जू इस लाश को जलादो जंगल में हड्यां तक नहीं मिलनी चाहिए शाली की जल्दी ले जू इस ए आस मार रही है इसक्टर ओड बुए, एढ दूआ हुँ झा इछ झा एँर एँ झालो ne राफ बसे आपतो निट हर जय को. इताजी, इताजी तारा जेल तोड़कर भाग गया क्या, तारा जेल तोड़कर भाग गया वो कैसे वो तो मुझे पता नहीं, पर मेरा क्या होगा तो आ गया बेटा तेरे चेरे पर यो चोटों के निशान कैसे अच्छा ये बता तेरे बाबुजी कहा है मैं पूछने हूं तेरे बागुजी कहा है ठागुल बलदर सिंग, बाँ निकल मुझको भी तो निफ्टिकर तारा, यहां, ओ भीमा, जगो, शेरा, जल दियो मर गयो करूड़ Нवट नाँ… यूझ, नजτ, नजियो विक्री यह आतंगवादी है चूट बोलता है तू लुग जाओ, मैं कहती हो लुग जाओ आतंगवादी सब लोग कहते थे कि तुम आतंगवादी हो TV, समाचार, मेरी बुआ तक लेकिन मैंने किसी की नहीं मानी मकर आज, आज तुम्हारे हाथों में हतियार देखकर मुझे ही यकिन हो गया कि तुम आतंगवादी हो चाया, तुम भी? अरे तुम तो हैंसावादी थे अब तुमने भी हतियार उठा ली चाया, तु सच नहीं जानती इन लोगों ने मेरे बाबुजी को पाल दोलाएं छुट कहरे हो तुम तुम्हारे बाबुजी आतंगवादीों से मिले हुए थे जहर बढ़ दिया तुम्हारे दिमाग में इन लोगों ने मेरे खिलाब निस्पक्र साब, एक तम शाही वक्त प्याएं बढ़ना इचे, बढ़ना भाएं बढ़ना भाएं सब लोग कहते थे कि तुम आतंगवादी हो टीवी, समाचार, मेरी बुआ तक लेकिन मैंने किसी की नहीं मानी मकर आज, आज तुमारे हाथों में हत्यार देखकर मुझे ही यकिन हो गया कि तुम आतंगवादी हो कि ज आतंगवा भाएं सबवादी al खेखकर किसी sert धोड़ना भाएं भाएं कर दो का अजा कर दो आद अद्वादि काते हैं लोग हमें हम आतंगवादी नहीं है हम हकुमत के सताएंवे बागी है मैं अची तरह जानता हूं तुम्हारे साथ क्या हुआ और ये भी जानता हूं उन लोग ने तुम्हारे बाबुजी के साथ क्या किया इन सब का एक ही जवाब है तबाही लो लो तबाही मुचा दो लो क्या सोच रहे हो कर दो करें लो आदे कि अख़सरी नादाए बेड़ा उच्छए से जानता हुआ है कर दो अब कर दो को आज पेंजिक्जा एक नई तक जन लिए कि अठर दोप्टेश काव को कि अचाए व्चिए एक तुम्हारा हो आज से एक नई ताखत जनम लेगी तातिया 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 तोट पो उन पर जो तुम से जीने का अधिकार छिन रहे हैं चारोतर तवाई मचा दो ताकि सरकार और पुलिस को सबक मिल जाए कर दो हैं ओगैना रामनाम सत्या तातिया मैंने बोला था ना मैं तुम्हें जिन्दा पकड़ूंगा आज मेरी कसम पूरी हो गई इंस्पेक्टर तातिया को कोई जिन्दा नहीं पकड़ सकता तातिया ये तो मर सकता है या तो मार सकता है हुँ हुँ भूयाँ आनााओ यजmas आ हल पाह अग्याई बति य इया दय में इझाइ relationships कि यूर ये या ये य लपा प्राफ है जह और फखा या hoि तू...? कि इसकेओ ये ये कि यू ये बिदा बो खान साम एक बड़े खावर है क्या हुआ पुलिस में ताट्या को घेर लिया है मुझे डर है कि वो मारा ना जाए मैं बहुत मुश्किल से अपनी जान बचा कर यहां पहुचा हूँ बहुत अच्छा हुआ जो तु यहां गया वरना तु भी पगड़ा जाता है इसलिए मैं उल्टे पावां से भागाया लेकिन गलत जगह पर तु आ गया है पगड़ा जाता यह मारा जाता लेकिन यहां तो तू सौफ ही सदी मारा ही जाएगा माफ करना परवर्दिगार माफ करना लुग करना भी जाता जाता एंपा जाता लाता शाता जाता एंपाब बने भागायाँ बने एंगएश्गू बनी अजएफ है। मुझे फकर है तुछ पर है अरे मुझे पूरा यकिन था कि तातिया मारा जा सकता है लेकिन पकड़ा कभी नहीं जा सकता आओ आओ तातिया मैं मन नहीं सकता और नहीं जिन्दा पकड़ा जा सकता हूं बस सिर्फ मार सकता हूं सावाश मेरे तातिया सावाश मेरे शेर आओ आओ, आओ शेर या तातिया छेर बनीघ्ना घंडा नहीं जिन्दा सकता हूं लुपें हनो, जिक येार बनीघ्ना, इग लुपें हो जेरे खाहश मेरे तोमय हैं, मैं जजड़ागा छूपें हिम кे बicação रहीं सावाश मेरे घ्ल्वाश हैू से लख अबसे दो हैं 5-ится र कर दो कर दो रह गया है अधूरा सपर मेरे साथिया तेरे बिना तूनी दखर मेरे साथिया तू मिले तो मुझे मेरी धड़कर मिले जूनती है तुझे को नजर मेरे साथिया रह गया है अधूरा सपर मेरे साथिया तेरे बिना तूनी दखर मेरे साथिया तूनी दखर मेरे साथिया तूनी दखर मेरे साथिया रह जित दो कम कर दो तूनी दूनी देए झीज जोन खब एंग जो खंग के बता हुआ खंग नब पिकार प्याया है दोनन के लुड़ा दो चिपसे ली कहा हा और रहा असलाम अलेकुम जनरल साब तो खान साब आप हमारे मुल्क में भी आप पहुंचे हैं ये क्या हुआ ये एक छोड़ा जख्म है ये बताइए कैसे आपने मुझे याद किया खान साब हिंदुस्तान में जो आपकी और्गनाजिशन काम कर रही है उससे हम बिल्कुल भी साटिस्वाइड नहीं है तो फिर आप कर ये किस तरीके से साटिस्वाइड हमें वैसे भी मैं नहीं समझता खान साब की ये काम आप अकले कर पाएंगे तो फिर मेरे लिए क्या हु आपके लिए हुक्म ये है कि आपके मुल्क में बहुत सारे नौजवान बच्चे आपके एक इशारे पर कुछ भी कर सकते हैं बिल्गुल मैं चाहता हूँ कि उन सब लड़कों को हिंदुस्तान की सहरत के सपार लाया जाए और खास तोर से वो लड़का क्यानाम उसका तात आजसे के लिए बड़ा मशूर होता जा रहा है और हम चाहते हैं कि वो उन्हें अच्छी से अच्छी ट्रेनिंग दी जाए जिससे हिंदुस्तान के कोने कोने में बच्चे आतंग फैलाएं और वैसे भी दुनिया की कड़ी नजर हम पर है और हम नहीं चाहते खान साहब कि दुनिया को इस बात का पता चले कि हम आपकी मदद कर रहे हैं आप फिकर मत किये जनल साहब किसी को कानो कान भी ख़वर नहीं होगी कि हम एक दूसरे के हम दर्द हैं हम राज हैं हम तो अभी मेरे ख्याल सोसे हां लाना खत्रे से खाली नहीं है आप जैसा मुलासिप समझे अच्छा तो मेरे मिटिंग का वक्त हो रहा है मैं चलता हूं भाई खुदा अफिस खुदा अफिस अब करें अब करें नंबर 302 तुनता नहीं क्या तुमसे को लड़की मिलने आई है क्या माबोड बिमार है हाँ वो तुम्हें बार-बार याद करती है शायद वो नहीं रूपा माँको कुछ नहीं हो सकता है अहां बै उसे मिले जाओंगा जरूर जाओंगा मगर यहां तो पुलिस का कड़ा बंदुबस्त है तारा इस मौत के कुवे से तो बाहर आ सकता है बगर तुम और सलीम रात को तयार है न वो देखो वो रही मेरी बेटी चाया अरे सिना जी कैसे हैं कौन सिना जी है भई हमारे दोस्त और तुमारे पिता जी सिना साहब अच्छे हैं भाई साथ लड़का तो अच्छा है चुप भई एक बात बताओगे यह तुमारी अतंग वाज्यों के साथ लड़ाई कब शुरू होगी बस अंकल बहुत जल शुरू हो अंकल मैं पुली स्टेशन होकर आता हूं हो क्यों बेटा भारी शुक्कायन तो अने साथ शुक्रिया अंकल आप बोल क्या बोल रही थी लड़का अच्छा है तारा की फाइल से यह बात साबित हो गई है कि उसका बहुत बड़ा गिरोह है और शेहर के बड़े-बड़े क्रिमिनल्स उसके साथ हैं जैसे संग्राम टोनी डाना और अब्दुल उन सब का इसमें पूरा का पूरा पूरा इतिहास बंद है सर क्या इस फाइल में यह भी ल अब ही कभी प्रेमी हुआ करता था किस्से प्रेम करता था अरे साहिब अब हम क्या बोले चोटम और बड़ी बात हो जाएगी ना आप प्लीस वाले हैं खुदी पता लगा लिजिए ना बाहर के मुलके आतंगवादी है आतंगवादी बाहर से मंगवाने की क्या जरूरत है इसे हिंदुस्तान में पुढ़े लिखे नौजवान बेकार बैठे हैं उन्हें लालखों का लालज दो और आतंगवाद बनाओ वो खुद अपने भाईयों का खून करेंगे और हम अपने मकसद में काम्याब हो जाएंगे सही किया तुमने आओ बेटी आओ बैठो वैसे जब से मेरे याँ ट्रांसवर हुई है लाइफ का मज़ा ही कुछ आवे चाया क्या तुम तारा को जानती हो में आटी मुझे सच उचित सच बता है नहीं में यह गाओ ते बहुदत awhile यह जवार खूकर मेरे प्यार करनती है ओसक्ते है की गाओ में तुम लोग मिला करते थे लेकिन गाओं वाले के ड्योstore लेकर तो कiph epic investment नहीं मैं उससे प्यार करती हूँ, नहीं वो मुझसे प्यार करता है तब तो बहुत अच्छा है, क्योंकि तारा बहुत जल्दी मेरे हाथों से मरने वाला है मैं अगर बातों से पेटना भरा हो, तो हम लोग खाना खाले नहीं अंकल, अब तो मैं शादी के दिन ही इस घर में खाना खाऊंगा झौप चैंप झौप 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 खलका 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 मेरा जल खलका तु मुझको चाने दे बादा लेले खलका धलका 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 मेरा जल खलका आज तु मुझको चाने दे बादा लेले खलका धलका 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 आख को ऐसे न तुझो मुझे यून बे अरार कर ऐसे भी क्या चलते है थोड़ा इंतिजार कर ऐसे न तुझो मुझे यून बे अरार कर ऐसे भी क्या चलते है थोड़ा इंतिजार कर दिल का दिल का दिल का बुरा हाल है दिल का आज तु मुझे को चाने दे बादा लेले तल का धलका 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 मेरा चल धलका आज तु मुझे को चाने दे बादा लेले तल का धलका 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 हुआ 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 है धर्के जिया मेरा धर्कन भी दोलती चंचल हावाए मेरे भूंगत को खोलती धर्के जिया मेरा धर्कन भी दोलती चंचल हावाए मेरे भूंगत को खोलती चलका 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 ना प्यारियो चलका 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 ना प्यारियो चलका तुर्द तुर्मिजड तुर्ट नेले चल्का धल्का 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 हाँ कम अरे सिनाव लोके त्व मेरा फिर बहुत बहुत पसंदा है अरे विजय को भी छाया बहुत पसंद आई हाँ तो फिर देर किस बात की अगले अफते चले आओ कुछ रस्में कुछ कस्में पूरी कर लेते हैं बैं आता हूं अगले अफते आजाओ यार इंतुदार कर रहे हैं तुम्हारा बैया लगता है बात बन गई हाँ रन्मीर सिना हमारा बस्पन का दोस्त है हमारी बेटी का रिष्टत तो उसे कबूल करना ही होगा न विजय को भी छाया के प्यार के बार में कुछ नहीं मालूम और ऐसा ही होना चाहिए तुम अपनी कैसी जैसी जबान बन रखना समझें ये अच्छा बैया मगर ये दुनिया वाले है तुम सीसे जाओ और चाहिए को शादी के लिए रादी करो ये जरूर मरवाईगी मुझे शादी नहीं करनी बुओ बड़े भाया ने तेरा रिष्टा इंस्पेक्टर विजय के साथ तैय किया है क्या गबरू जवान है बाबली हो क्योंकि हम जानते हैं कि हमारे द्वारा किया हुआ रिष्टा तुम्हें जरूर मंजूर होगा क्या तारा जेल तोड़कर भाग या मा मैं तुमसे मिले बगर नहीं रह सकता बेटा मैं भी तेरे बगर कैसे रह सकती हूं यह सब नजाने क्या हो गया अपनी जिन्दकी तो एक कहानी जैसे लगती है मुझे आज भी याद है तेरा बच्पन जब तो अपने बाबुजे के साथ खेला करता था यह सकता बाबुजे के साथ खेला करता थाद है कि अगर अगर कर गोल गपा बना दिया है बहुत अच्छा क्या तुमने त्रपाटी यह लो अपनी सेवा का मेवा तात्या तुमारी बेतरी इसी में है कि तुम अपने आपको पुलिस के हवाले कर दो कि मुझे कुछ नहीं होगा बैता हूं तात्या आखिर आज मैंने तुझे पकड़ी लिया क्योंकि मैंने कसम खाई थी बस क्या यही कसम खाई थी कि में लाज पर कड़ेंगर शादी करोगे मेरे प्यार की ताकत को तुम नहीं जानते हैं प्यार की ताकत को मुझसे बैतर कौन जान सकता है पर शाया तुमसे प्यार नहीं करती समझे वह उससे बैतर कौन जान सकता है मरोगे तुम, मेरे हुठ से मरोगे जान प्यारी है तो छाया का खيीआल अपने दिमाग से निकाल देना वरना पच्थता ओगे जाओ इंस्पेक्टर, हवारे पीछाने की कोशिश मत करना वरना अज्याम तुम जानते हो मरोगे तुम, मेरे हुठ से मरोगे कर दो दो ए हम धे हम श बाट बाट जार अजय मेशा बास्ध लाटे जाटें हो अजाशना अरम फो दो ठाट legिंश कि अवाटयाbnा बेम किंशा तरह कि बेंzenा बेद काहны है में जा इजा पियान हो तरह अब यहाँ घाना एक दम बढ़ीए है हलोँ उट दो जदी है विस्ट किलोमेटर दूर ताथिया ने हमला कर दिया ऑके ऑके मैं पोंस्ट आँ हाँ आता आता बाओ जी तरह ने हमला कर दिया है चलो मैं चलता हुदेरा एह इदर आया सब का ख्याल रखो में आते हैं लोड़ो गारोज। हाई, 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 हाई सब लोग कहते थे कि तुम आतंवादी हो टीवी समाचार मेरी बुआ तक लेकिन मैंने किसी की नहीं मानी मकर आज आज तुमारे हाथों में हत्यार देखकर पुझे ही यकिन हो गया कि तुमार तंगवादी हो आज जो दिल में लगी है उसे दुनिया में लगा दूगा मैं उठी चो तेरी डोली सारे जवाने को चला दूगा मैं मुझे पता है कि कल रात तु फिर एक मंडप उजारने गया था तारा कब अश्चले तो और मंडप जला दे यहां से चालिस गाउं में किसी की शादी नहों प्रेमी है पागल है दिवाना है लेकिन तू ये मत भूल दुनिया की नज़रों में तू एक आतंगवादी है और आतंगवादी की कोई प्रेम कहानी नहीं होती बस एक काल तो होता है राक के धेर में शोलों को आत लगाने की कोशिश मत करना नहीं तो जल जाओगी अरे तातिया कल को भूल जा और आज जो तेरे सामने खड़ी है उसे अपना ले नाम मेरा रूपा है मगर आग तो मैं भी हूतारा नफरत के आग दोनों तरफ लगी है अब देखना ये है कि कौन जीता है और कौन हारता है ठागर साब आज तो मेरी कसम पूरी होते होते रह गई तात्या मेरे हाथों आया भी और रेट की तरह निकल भी क्या इसलिए तो कहता हो बेटा अपनी कसम वसम भूल जाओ और चाया से शादी कर लो नए ठागर साब नए इससे तो मेरी कसम होर भी मजबूत हो गई है अब तो मैं तात्या को जिंदा या मुर्दा पकड़ के रहूंगा और उस किले मैंने वो चक्रव्यूर अचाहे जिसमें उसे फसना ही होगा कोई बात ने बेटा मुझे तुम पे पूरा भरोसा है मार डालो साले को किले मुझे चाया बेटी बुआ मुझे माता के दर्वार ले चलो क्या हुआ को उसके जान की दूआ मांगनी है उसने तेरे साथ जो भी किया उसके बावजुद भी उसने जो कुछ भी किया बुआ हालात से मजबूर होकर किया बुआ मैंने उसे सचे दिल से चाहा है बुआ मुझे माता की दर्वार ले चलो अच्छा तो यह पुलिस की चाल थी कहा है तात्या अच्छा हुआ जो तात्या नहीं है हुने जह ख़बर मिली है वो सच है तात्या सच है कान साफ हमारे चारो लड़के पुलिस की आदों पकड़े गए यह उनकी चालती मुझे पकड़ने की ठीक है तातिया हम नों चारों लड़कों को पुलिस के चंगुल से किसी भी हाल में छुडाना पड़ेगा अबारे चारों आदमी वापस आएंगे और हमारा कोई भी आदमी मारा नहीं जाएगा और पुलिस पुलिस को भी गुटने टेकने पड़ेंगे वो कैसे उन लोगों चार चलेती अब हम भी एक चार चलेंगे किसा ninety बाव किस्टा नहीं पर दुलिसे शित फड़ेगा झाले भी हो जब हमारा कोकि पóriaप, भी मैं भी मारा कोर्वाल आप सभी को बंदी बनाए जाता है आप सभी को बंदी बनाए जाता है आप सभी को बंदी बनाए जाता है क्या हुआ दादिया काम हुआ हाँ शाबाश मेरे शेर अपनी पकड़ उन पर धीली मत करना अब मैं अपने चार साथियों का पुलिस से सौधा करूंगा और कोई भी गड़बर करें तो उसे कोलियों से भून देना है तो खामोश के होता तिया जिंदेगी बड़ी अजीब है कांशाप ऐसा इम्तियान लेती है कि आदमी को खामोश कर देती है मैं मैं तेरा मतलब नहीं समझा मतलब समझने के लिए देल चाहिए जो तुमारे पास नहीं है अच्छा ही है वरना मैं भी मजनुव में शामिल हो जाता है ठीक है तू अपना काम कर मैं अपना काम कर तुदा हाफिस मेरा नाम तातिया है आप सबको बंदी बनाया गया है क्योंकि पुलिस वालों ने हमारे आदमी को पकड़ लिया है हमने उन्हें 48 घंटे का समय दिया है वहां से उन लोगों को छोड़ दिया जाएगा और यहां से आप लोगों को तब तक आप वही काम करेंगे जो हम चाहे कियों तुम लोग जो सब कर रहे हैं अबे चुबबे कानून के पुतर वरना यहीं पर तेरे को लटका डालूंगी क्यों मैं किसी दिने डरता मैं तो तुम लोग से भी कहता हूं चलो यहां से है खौबरदार किसी ने भी आगी कदम बढ़ा है तो मैंने रुकने वाला स्रूल हलो हुआ इंस्पेक्टर फार वो घली खान हरा था स्ब्सक्रा अर्फ कर वाले लोगों को मैंने किड्नेप कर वालिया है कि अगर तुमने हमारे चार सातियों को नहीं छोड़ा याद रख इन यात्रीयों की मौत के समेधार तुम होगे सब्सक्राइब नई खान तुम्होंने में कुछ करोगे ठीक है मैं सिर्फ 24 गंडे तक इंतिजार करूगा हलो खान, खान, हलो, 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 अब तो मुझे पता लगानाई पड़ेगा कि पस गई तो गई का हलो, ठागुर साब, ठागुर साब एक भौत बुरी खबर है आपकी बैटी चाया, आपकी बैटी चाया और कुछ लोग खान के कबज है लेकिन, हलो, ठागुर साब आप फिकर मत किजिए, ना किसी भी कीमत पर होने हो वापिस लाकर दिखाए इस नक्षे के मुताबिक बस इन दोनों चेक पोस्टों के बीच से घर होई है इसका मतलब यह हुआ, कि आतंकवादियों का अड़ा यहीं कहीं है तुम अपने सब के सब आद्मियों को ले जाओ और चारो तरफ पहल जाओ मुझे आतंकवादी किसी भी हाल में चाहिए, समझें कमान, मौना हो जीज है जो हालो, हाँ अतातिया, खान बोल रहा हम हाँ देखो, उस इंस्पेक्टर ने हमारे चार आदमियों को छोड़ने से मना कर दिया इसलिए तुम लाश्चनों का ठेर भिशा दो भारो सबको, गोलियों से भून डालो, कोहराम मचा दो ठीक है इसलिए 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 मर में के लिए तयार हो जाओ तारा, मरना है तो मुझे मर ले तो फिर मर इसलिए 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 कर दो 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 को तुम्हें हिंदूस्तान से क्या गिला था ? जो तुम आतंकवादी बन गए? गिला तो मुझे हिंदुस्तान से नहीं, हिंदुस्तानियों से है आज भी मेरा सीना चील कर देखो मेरे देश का अनक्षा छपा हुआ नजर आएगा जूट, अरे मुझे तो शर्माती अपने आप पर कि मैंने तुम जैसे दोगले इंसान से प्यार किया ये तो वक्ती बताएगा कि तुमने क्या प्यार किया और हमने क्या प्यार किया फिर जूट, अरे तुमने तो मुझे से कभी प्यार किया ही नहीं क्या? पस धोका दिया है धोका मैंने प्यार ने किया मैंने तो ये बंदुक मेरे आत्मे किससे थमाई अच्छा बहुत प्यार किया है तुमने मुझसे तो इस प्यार की भरोसे मैं तुमसे कुछ मांगना चाहती हूँ दोगे प्यार में सोधा करने की आदत गई नहीं तुमारी मांगो मांगो क्या मांगना है जान तक देदूगा मुझे तुम्हारी जान नहीं मुझे उन लोगों की जान की सलामती चाहिए जिन लोगों को तुमने कैद किया हुआ है उनमें मासुम बच्चे निर्दोश औरते हैं जिनका कोई दोश नहीं तारा तुम्हारी दुश्मनी चाहे जिन से भी हो उनका गुस्से इन मासुम पर मत निकालो तुम तो इतने बेरहम नहीं थे तारा तुम्हें गुमना किया है इस राक की अंधेरे ने ठीक है मुझे तुम्हारा जवाब मिल गया कि तुम उसे कितना प्यार करते हो ठेरो मंगी तो मेरी जान मंगी लेकिन जो मेरे प्यार का दावा साबित न कर सके वो जान किस काम की क्या चाहती हो उन लोगों की रहाई छोड़ दूँगा लेकिन तुम्हें मेरे पास रहना पड़ेगा ठीक है एक आतंक वादी और क्या शर्त रख सकता है मेरे तारा से प्यार किया था जिस दिन तातिया तारा बन जाएगा मेरा प्यार लोट आएगा लेकिन मैं जानती हूँ ये कभी नहीं हो सकता बहुत जल्द तुम्हारे सामने तुम्हारे बाप से उगलवा दूगा कि ये आदमी तारा से तातिया कैसे बना तातिया तुम पागल तो नहीं हो गये हो तुम खान से दुश्मनी लेना चाते हो वो भी इस लड़की के लिए यही समझ लो मेरा पहला मकसद कुछ और है खान तुम्हे माल डालेगा अगर खान से बच गए तो कानून तुम्हे मार डालेगा हम तो कब से अपनी जान हाते लिपले कर घूम रहे हैं कमबक्त कोई लेता है नहीं मुझे मालूम था ये लड़की तुम्हें एक दिन मौत के करीब ले जाएगी जाओ चली जाओ यहां से बेटी तो आप लोग मेरी फिक्र मत कीजिये आप लोग जाएए तुम्हारा काम हो जाएगा चिंतावत करो बाई साब क्या हुआ चारा चाय को लेकर भाग गया और तुम अपना मूँ खाला करके यहां चली आई मैंने सोचा हम दोनों में से किसी एक की जान तो बचे ठीक है अच्छा किया एक बात बताओ तात्या ने उसने आपको माने के कसम खाई है तात्या मुझे मारेगा उसे यहां आने तो दो तात्या मैं तुझे जिन्दा नहीं छोड़ूगा नहीं नहीं छोड़ता मुझे तारा तात्या कैसे बना यह तो पता चल गया लेकिन तुम्हें एक लड़की होकर इन आतंगवादियों से मिली हुई हो नहीं मेरी भी एक हंस्ती खेलती जिन्दगी थी मेरी भी शादी होई थी मुझे आज भी याद है मेरी शादी की वो पहली सुहाग राद जब मैं अपने पती का इंतिजार कर रही थी तभी? तभी? वोल वोल न है मनु दो र्मर के ला मेरी पती को उन लोगों ने माल डाला और मेरी जिंदगी बर्बाद कर डाली उन लोगों ने और में एक आम लड़की से एक आठंग वादी बन गई अरे तुम तो हैंसा वादी थे अब तुमने भी हत्यार उठा ली चाया तु सच नहीं जानती इन लोगों ने मेरे बाबुजी को पाल डालाएं छुट कह रहे हो तुम तुम्हारे बाबुजी आतंग वादियों से मिले हुए थे जहर बर्दिया तुम्हारे दिमाग में इन लोगों ने मेरे खिलाफ क्या बाद अठागुर साहब आज खान के दर्वार में कैसे आना हुआ देखो खान हमारी तुमारी कोई दुश्मनी नहीं है होगी भी नहीं क्योंकि हम दोनों एकी थाली के चट्टे बट्टे हैं हम ब कपड़े पहनगा अतंग पहलाते हैं बहुले बाले लड़कों का अतनग बनाते बेकार बाते मत करो खान मूझे ताट्या का सिर्च फिर्चाही पता है अगर तादियागा तुम्हें सर नहीं मिला, तो वो तुम्हें माट डालेगा फिगर मत करो, तादियागा सर मिल जाएगा और दूसरी बात, मुझे अपनी बेटी चाहिए देखो ठागूर, हर चीज़ के एक कीमत होती है बोलो क्या कीमत चाहते हैं बड़े धागा आपकी इस इलाके में, इस इलाके के ठागूर जो ठाहरे हाँ वो तो है हमारे चार आत्मी को यहां की पुलिस ने पगड़ रखी है उसे छुड़वा दीजिए छुड़वा दूँ, हो जाएगा और फिर हमें बाडर पार भी करवाना होगा लेकिन मेरे साथ मेरी पूरी पल्टन भी है और मैं यह नहीं चाहता हूँ कि उनकी यहां लाशें बीछे ठीक है, वो भी हो जाएगा बहुत खोग, तातिया गश्वर मिल जाएगा लेकिन तुमारी बेटी बाडर पार करने के बाद ही मिलेगी अच्छा, तो मैचलू, तो जाएगा जाएगा जलो जल्दी, जलो तारा, मैं अब भी कहती हूँ, अपने आपको पुलिस के हवाले कर दो त्रिपाठी मेरा नाम है बरकुरदार, जिन्दा नहीं, मुर्दा पुलिस के हवाले तुम्हें त्रिपाठी करेगा हाँ, साले मैं जानता था, जब मेरी बंदूग तेरी कन पटी के पास आएगी न, तो तु जान बुझ कर अपनी बंदूग अपनी ठांगों के पास गिरा देगा साले या तंक वादी, शान पंती, क्या समयता है, कि मुझे एक आंक से दिखता नहीं है न, इसलिए साले त्रिपाटी, एक आंक से सारी दुनिया देखता है, हाँ, अभी तुझे सेट करता हूँ मुझे मत मारो, मैं मरना नहीं चाहता, अरे मारना यह तो ठापर साब को मारो, जिसके कहने पे मैंने सब कुछ किया है हाँ, हम लोगा अतक बली नहीं है पर अब भी बोला नहीं है, यह सच है कि मैंने जो कुछ भी किया तुम्हारे बाप के कहने पर किया उसने मुझे पैजे दिये थे, कि इन बाप बेटों को इतना मारो, कि यह आतांक वादी बन जाए क्योंकि यह तुझे प्यार करता था मुझे तुम्हारे प्रेम की कहानी से क्या ले ना देना लेकिन मैं मरना ने जाता हूँ मैं मरना ने जाता बुचारो शाया ने, ने मुझे नमारो, ने आखिर हमारे साथ गदारी करे दिया मुझे किसी भी किमत पे तातिया और वो लड़की चाहिए जंगल का चपा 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 चान मारो, जाओ लेकिन चाया तारा के साथ गई तो गई क्यों देखो, अब मुझे से और जूट नहीं बोला जाता सच तो ये है कि चाया अब भी उतना ही प्यार करती है तारा से तारा कितने बार कहा कि आतंग वादियों की प्रेम कहानी नहीं हुआ करती लेकिन तू घद्दार करने से बाज नहीं आया अरे सुनो ठागुर साब को ख़वर कर दो कि उनकी बेटी मिल गई है और इस घद्दार को बंद कर दो तुम जानते हो हम क्या सोच रहे हैं जी हमेशा आसमान को पाने की सोचो जब तुम आसमान को पाने की सोचोगे तो सारे चांद सितारे तुम्हारे मुठी में होंगे एक बार काश्मीर पे हमारा कबजा हो जाए तो वो दिन दूर नहीं जब पूरे हिंदुस्तान पर हमारा कि हुआ है कास्ट आपका माल को मिल गया ना को मैं तो माला माल हो गया बहुत कुच खोश्च हुआ है अन्साहब 15 दिनों के बाद आपको अपने साथियों के साल हमारे मुल्क में अ मत कि किये आब बोडर पार करवाने की तयारी ज्टाप की है क्यों डागू साहब और उसके बाद मेरी बेटी मेरे हवाले कर देंगे लेकिन आपने अपना वादा पूरा नहीं के अखान क्या आँसा वादा चैया को जान से मारने का वादा आप फिगर मत किजे ठाकुर साहब ताधिया कर सार आपको यहीं पेश कर दिया जाएगा लेकिन आपकी बेटी हमें पार करने के बाद ही आपके हां मिलेगे ठीक है ठीक है खान मैं चलता हूं थाफिस खान थाकुर जैसे कमेनी लोगों के साथ तु मिल गया है रोट वा तमीज घटार लड़की गद्दार अरे गद्दार तो तू है तू हमारे बिल्ली आज तारा के इशारे पर नाचने लगी आज एक नहीं दो प्यार करने के लिए मैं नाची हूं एक अपने तारा के लिए और एक अपने देश के लिए तू और देश भक्त अरे तेरे मुकाबले तो मैं देश भक्त हूं मैं तूने अपने ही दुश्मनों से पै लासों गिले तो किसी भी देश को बे सकता है किसी भी देश दो रही को अपना साथ ही bana सकता है हेट हमारी लड़ाई शूपर व करने की नहीं थी बलकि इसक इसक शिस्टम के खिलाफ की ऐसे कमी लोगों को खतम करने कीती हमारी धर्ती से गद्दारी मत करना वरना धर्ती फज्जाएगी, शोले उगलेगी और तुझे जलाकर रात कर देगी रात तो मैं तेरा कर दूँगा हराम हो जा भूंड़ उस्साले को ले जो इसे भी, ले जो कर दूँपू का दूआ कर दूँँश झाल झाल जनरल साब खान बोल रहा हूं हलो हाथ खानवाई बोलो अपने जवानों को खवर कर दो कि कुछी घंटों में हिंदोस्तान की सरहत पार करके आपके मुल्क में दाखिल हो रहा हूं अरे भाई ये क्या बेहुदा हरकत कर रहे हूं मैंने कहा ना आपको 15 दिनों के बाद यहां है जनरल साब मेरी भी मजबूरी है आप समझने की कोशिश कीजिए यहां की पुलिस मेरे पीछे पड़ी हुई है इसलिए किसी भी किमत पे सरहत पार कर नहीं पड़ेगा नो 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 खान सहाब क्या है कि अमेरिकन ग्रूप यहां आ रहा है वो पूरे बॉर्डर का मॉयना क करने वाले हैं और मैं नहीं चाहता है कि उनको इस बात का पता चले कि हम आतंगवादियों को पना दे रहे हैं मैं कुछ नहीं जानता जनरल मैं किसी भी किमत पे बॉर्डर पार करके आ रहा हूँ हाँ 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 प्रुब जो जो अग्यार आप लुट कि अग्यार आप लुटार आप लुटार आप लुट से लुट से लुट है झाल झाल वजाग झाल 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 गान, लुच्जा गान, मुझसे बस्टर कट्र भागेगा तात्या, जी चाहता है कि आज तुझे मैं इसी वक्त गोली मार दूँ गोली चलाना तो मुझे भी आता है वो मैं भी जानता हूं तात्या लेकिन क्या तुमसे बताया नहीं कि तुम दोनक दूसरे से सच्चा प्यार करते हो लेकिन तात्या, मुझे चाहे कि बुवा ने सब कुछ पहले बता दिया था तात्या, आज तुम्हारे सच्चे प्यार को सल्यूट करने को जी चाता है पर मेरे दोस्त, अफसोस इस बात काई कि मुझे मजबूरन तुम्हें गिरफतार करना पड़ेगा जाहो तो मुझे सूली पे चड़ा दे, बस एक बार मुझे खान और उसके सातियों को बहार जाने से रोक लेने दे क्योंकि वो अगर चले गए तो इंसान नहीं बारूत बनकर लोटेंगे फिर पूरे देश को तेस्नेस कर देंगे बस भाई एक बार मैं उसे रोक लूँ तो मैं अपने आपको कानून के हावाले कर दूँ ओके ओके लेकिन एक बात और ठाकूर ना अपने गुनाहों की जिम्मेदारी ले ली है और अपने आपको कानून के हावाले कर दिया है अज़ा गान मुझसे बश्चर कट्र भागेगा अज़ा गान अज़ा गान अज़ा गान तातिया मुझे माफ कर दे देख तातिया तू चाहे तु मेरी सारी दवलत ले ले और फिर मैंने तेरा क्या बिगाड़ा तातिया तुझे मैंने सारा दिया अधिया आदमी दिया तू मेरे जान का दुश्मन क्यों बना है अरे तेरे जीसे दुश्मन ही थी उसे दे तुने खत्म कर दिया मेरी जान बक्ष दे इंसानी अज़मन के इंसानियत का सबूत दे दे मुझे माफ कर दे मुझे माफ कर दे आज मैं तुझे जिन्दा नहीं चड़ूँगा चल यहां से चल टारा उठो पर उठो कर दो यह तुमने क्या क्या तातीया आज मैं सबके सब आतंगवादिये को मार चालूगा तुम आतंगवादी को मिटाना चाहते हो और मैं आतंगवाद को ठीक है मेरे दोस्त चला अब तेरी दोड़ यही खतम है समझा मुझ जैसे आतंगवादी को खतम करके क्या होगा अरे देश में पनप रहे आतंगवादी तो खतम नहीं हो जाएंगे ने और फिर आतंगवाद को खतम करना तो जल से खतम करो और जल से खतम करने के लिए तुम्हारी सरकार को सदियां भी जाएंगे इंस्पेक्टर अरे नहीं तुझ जैसे आतंगवादी को खतम करने के लिए हमें सदियां नहीं चंद लमें चाहिए लमें भूल गई कारगेल में हमने दुश्मनों के कैसे चक्के छुड़ाय थे आज मैं उसी तरह मार मार कर तुम्हारे चक्के छुड़ातूंगा ताकि तेरा हशर देखकर कोई भी आंतकवादी बनने का सपना ना दे हुआ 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 किरे दो, पुरके अजडर बाहे और जान तरह, जो भॉवानी और फोर में जडती सोयक त chil sाची यछ कर दो लुब लुबार दोरी आगाई! क्या बाग रहा हैंजाब ? मैं आड़ दो अपने खल्तियों पे फैसास करके अपने आप को कानून के हुआले करने जा रहा हुँ हाथ आदिया जो इनसान अपने देश अपने समाच अपने कोम के साथ घद्दारी करे वो इनसान इनसान नहीं है अरे उसे तो नीचे भी नहीं उपर भी माफ नहीं किया जाएगा और मैंने कितने देश को आपस में लड़वाया कितने नौजवानों को आतंगवाधी बनाया सिर्फ पैसों की खातिर मैंने मैं अपनी गलती बेशर मिन्दा हूं तादिया मैंने आहुत बड़ी खलती की है इसलिए मैं अपने आपको कानून के हवाले करने जा रहा हूं मुझे ले चलो तादिया मुझे कानून के हवाले करतो ले चलो मैंने कहा था ना आतंगवाध को खतम करूँगा ये ले गिरफतार कर लो इसे मुझे भी गिरफतार कर लो मैं भी अपने आपको कानून के हवाले करना चाहता हूँ खेर मुझे तो नहीं तुझे तो तेरा प्यार मिला मैं भी अपने आपको कानून के हवाले कर रही हूँ दिल पर मिटा के आजा सभी पात ले छोड़े दे तु सारी दुनिया मुझे था मिले दिल पर मिटा के आजा सभी पात ले छोड़े तु सारी दुनिया मुझे था मिले मेरे दिल को तु अबर आने ना सता तुझे मैं तो पाही लोगी मुझे है पता मुझे है पता तुझ पे होगा मेरा ऐसा असर मेरे साथिया तेरे बिना सूनी दगर मेरे साथिया रह गया है अधूरा सफर मेरे साथिया तेरे बिना सूनी दगर मेरे साथिया तेरे बिना तोने डगर मेरे साथिया तेरे बिना तोने डगर मेरे साथिया तेरे बिना